आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे, एक शख्स को देख रहे होंगे। ये पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान है। और आप देखिए, जब से इनकी हाथ से सत्ता गई हुई है, इनके बुरे दिन शुरू हो गए हैं। और पाकिस्तान में अक्सर ऐसा देखा भी जाता है कि अगर कोई पाकिस्तान प्रधानमंत्री पद से हटता है तो उसके साथ कुछ भी हो सकता है। कुछ पहले, कुछ समय पहले इन पर गोली भी चली थी और हो सकता है कि इन्हें जेल में डाल दिया जाए। और अगर आप देखेंगे इन्हें फांसी भी दी, दे दी जाती है ना, तो कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी। और पाकिस्तान को देखें तो देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है एशिया में, और यहाँ पाकिस्तान देखने को मिलेगा। ये 1947 तक हमारा हिस्सा था और बांग्लादेश भी पाकिस्तान का हिस्सा था। और 1947 में जब पाकिस्तान अलग हुआ तो बांग्लादेश इसे मिला। फिर आप देखते हैं कि आगे चलकर 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ और बांग्लादेश आज़ाद हुआ। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी। और अभी आप देखेंगे तो गुजरात हो गया, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हमारे पांच राज्यों की सीमा पाकिस्तान से लगती है। और यहाँ आप देखते हैं क्या कि 14 अगस्त 1947 को ये स्वतंत्रता मनाता है। क्या स्वतंत्रता मिली थी इसे, ठीक है। और ये आपका 8,81,913 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और यहाँ आप देखेंगे 96.5% लोग इस्लामिक धर्म मानने वाले हैं। और आधिकारिक तौर से आप देखते हैं कि धर्म के नाम पर पाकिस्तान का गठन हुआ था। और इमरान खान की अगर हम लोग बात करें ना, तो आप देखेंगे कि एक क्रिकेटर भी रहे, भारत के 22वें प्रधानमंत्री के रूप में भी काम किया। 18 अगस्त 2018 से 10 अप्रैल 2022 तक इन्होंने पाकिस्तान तहरीक ए इंसाफ पार्टी के अध्यक्ष हैं, नेशनल, नेशनल असेंबली के सदस्य भी रहे। और आप देखेंगे ब्रैडफोर्ड विश्वविद्यालय के चांसलर के रूप में भी काम किया है। इनका नाम इमरान अहमद खान नियाजी है। 5 अक्टूबर 1952 में इनका जन्म हुआ था लाहौर, पाकिस्तान में। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। केबल कॉलेज ऑक्सफोर्ड से इन्होंने पढ़ाई लिखाई की हुई है। तो अभी आप देखिए एक तोप खाना, क्या तोशाखाना या ये काफी चर्चा में बना हुआ है, जिसके कारण से आप देखिए इनकी गिरफ्तारी की बात हो रही है। तो ये पाकिस्तान में तोपखाना, तोशाखाना होता क्या है? तोपखाना नहीं, तोशाखाना होता क्या है? तोशा खाने का मतलब होता है ऐसे कमरे से जहां राजा या अमीरों के कपड़े, गहने और महंगी चीजें जैसे कि उपहार आदि संभाल कर रखे जाते हैं। अब आप देखिए कि अगर पाकिस्तान का प्रधानमंत्री किसी दूसरे देश की यात्रा पर गया हुआ है, उसे कहीं आप देखें कि महंगे कपड़े मिल रहे हैं, गहने मिल रहे हैं, कोई महंगी चीज मिल रही है, तो उसे इस कमरे में रख दिया जाता है। पाकिस्तान में सरकार के संग संग्रह स्थान को तोशाखाना नाम दिया गया है और जिसे अंग्रेजी में स्टेट डिपॉजिटरी भी कहते हैं। और पाकिस्तान के कानून के मुताबिक विदेशों से या विदेशी मेहमानों से मिले उपहार को इसी तोशा खाने में जमा कर दिया जाता है। प्रधानमंत्री अगर उपहार अपने पास रखना चाहे तो उसे उसका मूल्य चुकाना होगा और इन उपहारों की नीलामी भी की जा सकती है और नीलामी से अर्जित धन सरकारी खजाने में ही जाएगा। कुल मिलाकर प्रधानमंत्री को मिले उपहार राष्ट्र की संपत्ति होती है। क्या होती है? राष्ट्र की संपत्ति होती है। तो तोशाखाना विवाद में इमरान कैसे फंस चुके हैं? तो आप देखेंगे इमरान को प्रधानमंत्री रहते हुए उस उनकी विदेश यात्राओं या किसी प्रकार की आधिकारिक यात्राओं के दौरान करीब साढ़े साढ़े चौदह करोड़ रुपए के ऐसे उपहार मिले थे। उपहारों को तोशाखाने में जमा भी कर दिया गया था। आरोप है कि इमरान खान ने तोशाखाने में जमा किए गए उपहारों को सस्ते में दो दशमलव पंद्रह करोड़ में खरीद लिया और फिर ज्यादा कीमत में बाजार में उन्हें बेच दिया और पांच करोड़ से ज्यादा धन मुनाफे के तौर पर कमा लिया इन्होंने। और रिपोर्ट्स के मुताबिक इन उपहारों में एक ग्राफ घड़ी, एक जोड़ा कपलिंग, एक कीमती पेन, एक अंगूठी, रोलेक्स की चार घड़ियां भी शामिल थी। और यह भी आरोप लग रहा है कि इमरान ने इस पूरे काम को अंजाम देने के लिए सरकारी कानून में भी परिवर्तन किया था। और कब खड़ी हो गई थी इमरान के लिए मुसीबत? पिछले साल आपने देखा होगा कि इमरान खान की सरकार गिरने के कुछ महीने बाद सत्तारूढ़ पीएमएल एन गठबंधन वाली सरकार के कुछ सांसदों ने पाकिस्तान की नेशनल असेंबली के अध्यक्ष राजा परवेज सर अशरफ के सामने तोशाखाना मामले को उठाया था और इमरान खान पर आरोप लगाए थे कि उन्होंने एक आरोप पत्र तैयार किया था जिसमें कहा गया था कि इमरान ने उन्हें मिले उपहारों की डिटेल तोशाखाने को नहीं सौंपी है। और उन्होंने कहा कि इमरान ने उपहार बेचकर रुपए कमा लिए और नेशनल असेंबली ने जांच का आदेश दिया था। आठ सितंबर को इमरान को एक नोटिस भी भेज दिया गया था और नोटिस के जवाब में इमरान इमरान ने चार उपहारों को बेचने की बात भी कबूली थी। अब आप देखिए आगे क्या होता है इनके बारे में, इनकी कहानी कैसे खत्म होती है या बढ़ती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और मुझे लगता है कि आज के समय में आप लोग सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं तो सब कुछ देखते रहते हैं, जानते रहते हैं। और फिर हमारा पड़ोसी है तो हमारी तो जानकारी होनी चाहिए, हमारी निगाहें तो उस पर होनी ही चाहिए।